Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम BA, BSc, BCom, BSc AG, BSc home science, BA second year third semester में जो Co curricular coarse होता है यानी अनिवार्य प्रश्न पत्र वाला, उसको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। एक विश्वविद्यालय हुआ है जिसकी परीक्षा हुई, शायद ये राजा महेंद्र प्रताप विश्वविद्यालय जो है स्टेट यूनिवर्सिटी, उसी का पेपर है मेरे हिसाब से, और मैं जहाँ तक करेक्ट हूँ तो तो इसका एक प्रकार से आपको पेपर दिखाने का प्रयास करूंगा कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए थे। लगभग अधिकतर प्रश्न जो है हमारे द्वारा बताए गए मॉडल पेपर से आए हुए हैं, तो आप यहां पर देख सकते हो। और आपकी यूनिवर्सिटी का जो पेपर होगा उसके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा यह वीडियो, चूँकि आप डायरेक्ट एक यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन पेपर देख रहे हो और सेम इसी जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके भी परीक्षा में प्रश्न आने वाला है इसी तरीके का। तो आप एक अलग तरीके का कॉन्फिडेंस आपके अंदर डेवलप होगा कि आप पेपर देख लें कि भाई ऐसे पेपर आता है और पेपर का आंसर आप इसमें पचहत्तर, तो एक प्रकार से आपके लिए मॉडल पेपर के तौर पर भी हो सकता है। इससे पहले तीन मॉडल पेपर ऑलरेडी अवेलेबल है और भी मॉडल पेपर आपके एक आध दो मैं दे दूंगा, तो उसको लेकर के परेशान नहीं होइएगा, ठीक है। बाकी यह वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, एक बार सभी दोस्तों के पास अपने शेयर जरूर कर दीजिएगा। यही आप लोगों से निवेदन रहेगा कि सभी दोस्तों तक पहुँचा दीजिए, B A, B S C, B com, B S C A G, B S C home science के सभी दोस्तों के पास, ओके। और वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर पसंद आ रहा है। मैं मेहनत करता हूँ रात दिन आप लोगों के लिए, आप लोगों की इतनी डिमांड थी इस पेपर को सॉल्व करने की, इसीलिए मैं लेकर के आ गया हूँ आप लोगों के समक्ष। तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ओके। सबसे पहला निवेदन यही है आपसे। चलिए मैं प्रारंभ करता हूँ। B A, B S C, B com सभी के लिए, यहाँ पर केवल लिखा बी ए है, बाकी सभी बी एस सी के लिए, बी कॉम के लिए, सभी के लिए, ठीक है। थर्ड सेमेस्टर का एग्जामिनेशन को करिकुलम या co curricular course, human values and environmental studies, यही आपको पढ़ना है थर्ड सेमेस्टर में, ठीक है। क्या पढ़ना है भैया आपको? आपको पढ़ना है ह्यूमन वैल्यूज़, ठीक है, human values and environmental studies, यानी कि Manav mulya या मानवीय मूल्य और पर्यावरणीय अध्ययन। तो टाइम आपको डेढ़ घंटे का दिया जाएगा, ठीक है। मैक्सिमम नंबर मतलब आपके अंक जो है पचहत्तर अंक है इसमें और पचहत्तर क्वेश्चंस भी हैं, लेकिन इनमें आपको निर्देश देखें यूनिवर्सिटी अपने हिसाब से बोलेगी, अधिकतर विश्वविद्यालय में सौ क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। इसमें सेवेंटी फाइव प्रश्न ही आया है और इनमें से कितने करने हैं, केवल पचास प्रश्न ही करने हैं, ठीक है। ये बात है, पचहत्तर में से केवल पचास प्रश्नों को छांट करके आपको करना था इसमें से। बाकी यूनिवर्सिटी में जो भी निर्देश दिया जाएगा तो आप पहले एक बार निर्देशों को जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अलग-अलग विश्वविद्यालय के अलग-अलग निर्देश यानी नोट होते हैं, ठीक है। तो आप अंग्रेजी और हिंदी दोनों में देख सकते हो, यहाँ पर आपका दिखा हुआ है, ठीक है। मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ प्रश्न कि आखिरकार कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए थे। और जिन भाई साहब ने मेरे पास इस क्वेश्चन पेपर को भेजा है उन्होंने एक प्रकार से क्रॉप करने का बिल्कुल ध्यान नहीं दिया है। मैंने उनसे कहा भी था कि थोड़ा सा सही भेजिएगा, लेकिन उनका बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने साफ़ करके भेजा है, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और लेकिन बहुत उल्टा पुल्टा है, सीरियल से नहीं है, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी मुझे अभी वीडियो में आगे चल करके, लेकिन मैं करूँगा, ठीक है। चलें, आपका प्रश्न आ चुका है ex situ conservation included, ये मैंने आपको बताया था। निम्न में से क्या बाह्य स्थानीय संरक्षण है? बाह्य स्थानीय संरक्षण इनमें से कौन सा भाई? <coughs> फटाफट से बताएंगे। तो बायोस्फीयर रिजर्व जो है ये, ये अपना क्या है? बायोस्फीयर रिजर्व जो है ये जो है बाह्य स्थानीय संरक्षण है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका दूसरा नंबर है, तो जिन्होंने उसका बी लगाया उनको नंबर मिल जाएगा। अगला प्रश्न है what is the full form of NGT, यानी एनजीटी का पूर्ण रूप क्या है? ठीक है, बताएं, बहुत बढ़िया प्रश्न है। एनजीटी का पूर्ण जो है पूर्ण रूप क्या है भाई? एनजीटी का पूर्ण रूप है आपका नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल, ट्राइब्यूनल। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। दूसरे का D option is right answer, जिन्होंने डी लगाया उनको बिल्कुल नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, देखिए अगला प्रश्न है greater the air quality index of a region indicate, बताएं वायु गुणवत्ता सूचकांक का ज़्यादा होना इनमें से क्या दर्शाता है? तो अगर वायु गुणवत्ता सूचकांक जो है यानी कि जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है, जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में ए ई ए क्यू आई बोलते हो, ठीक है, ए क्यू आई बोलते हो, अगर यह बढ़ता है, जितना ज़्यादा बढ़ता है उतना ज़्यादा अधिक प्रदूषण, जितना घटता है उतना कम प्रदूषण। ठीक है, तो प्रश्न क्या कह रहा है कि वायु गुणवत्ता सूचकांक का ज़्यादा होना इनमें से क्या दर्शाता है? तो अधिक वायु प्रदूषण दर्शाता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, मोर पॉल्यूटेड एयर। ओके, आगे बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न आपका आ चुका है भाई स्क्रीन पर। प्रश्न है कि the wild life protection act was enforced in India in the year, यानी wild life protection act Bharat में किस वर्ष में लागू हुआ? तो किस वर्ष में लागू हुआ भाई? प्रश्न क्या है आपसे? प्रश्न पूछ रहा है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, इसी को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का मतलब होता है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम भारत में कब लागू हुआ? तो ये सब प्रश्न मैंने बताया था कब लागू हुआ भाई, ये लागू हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चौथे का। <coughs> सॉरी, थोड़ी थोड़ी सी मेरी तबीयत ख़राब है इसीलिए खांसी आ जा रही, तो बीच में उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। तो ये चार हो गया आपका, आगे बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न आपका आ चुका है, देखिएगा सभी लोग। पांचवा प्रश्न आपका आ चुका है कि गांधी जी के अनुसार, यानी अकॉर्डिंग टू गांधी जी, बताएं गांधी जी क्या कहते थे कि साध्य और साधन का औचित्य सिद्ध करते करता है, या साध्य से स्वतंत्र साधन भी शुद्ध होने चाहिए, या साधन साध्य के औचित्य को सिद्ध करते हैं, या साधन तथा साध्य संबंधित ही नहीं है। महात्मा गांधी क्या कहते थे? महात्मा गांधी ये कहा करते थे मेरे प्यारे दोस्तों कि आप जिस मार्ग पर चल रहे हैं वह मार्ग भी शुद्ध होना चाहिए और जो आप प्राप्त करना चाह रहे हैं वह भी शुद्ध होना चाहिए, यानी वह भी अच्छा हो जो आपका लक्ष्य हो, यानी आपका सा जो आपका साध्य है, वह भी ठीक होना चाहिए, और जो साधन, जिन साधन का प्रयोग करके आप अपने साध्य को प्राप्त कर रहे हैं वो भी शुद्ध होना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर इसके अनुसार क्या होगा कि साध्य से स्वतंत्र साधन भी शुद्ध होने चाहिए, यानी साध्य भी आपका स्वतंत्र हो और आपका साधन भी आपका शुद्ध और सरल मतलब अच्छा होना चाहिए, निगेटिव चीज़ें नहीं होनी चाहिए उसमें, यानी वो सकारात्मक होना चाहिए। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। गांधी जी यही मानते थे। जबकि इनके विपरीत थोड़ा सा सुभाष चंद्र बोस जी की बात की जाए तो सुभाष चंद्र बोस जी जैसे ये साधन और साध्य का मंतव्य इन्होंने महात्मा गांधी जी का किससे है? आज़ादी से है। गांधी जी का साध्य क्या था? साध्य गांधी जी का क्या था भाई? साध्य गांधी जी का था कि हमको आज़ादी लेनी है, अंग्रेजों को यहाँ से भगाना है, तो ये गांधी जी का साध्य होगा। लेकिन साधन क्या थे? अहिंसा, सत्य, ठीक है, सत्याग्रह, ये सब था महात्मा जी का आंदोलन करना, ठीक है, आमरण अनशन करना, ये सब क्या था? ये सब साधन थे। साधन भी महात्मा गांधी के शुद्ध थे बिल्कुल। बात की जाए सुभाष चंद्र बोस जी की, नेताजी की, नेताजी कहते थे कि साध्य हमारा अगर जो है शुद्ध है तो किसी भी रास्ते से अगर हम उस साध्य को, यानी कि हमारा साध्य क्या था उस समय, नेताजी कहते हैं कि अंग्रेजों को यहाँ से भगाना, यानी भारत को स्वतंत्र करना। तो भारत को स्वतंत्र करवाने के लिए साम दाम दंड भेद जो भी लगे वो सारी विधियाँ अपनानी चाहिए। यानी साध्य एक प्रकार से शुद्ध हो तो साधन की कोई दिक्कत नहीं, साधन आप गलत भी अपना सकते हैं, ठीक है। ये सुभाष चंद्र मतलब गलत तरीके का मतलब ये नहीं, थोड़ा सा अगर उसमें निगेटिव भी हो तो चलता है। चूँकि गीता आप देखते हैं भगवान श्री कृष्ण ने क्या किया, धर्म की रक्षा के लिए, धर्म संस्था धन धर्म जो है की स्थापना के लिए खास करके भगवान ने कैसे काम किया। देखिए आपको पता होगा छल भी किया, ठीक है, छलिया भी नाम, कभी रण छोड़ करके भी भाग गए, तो उनका नाम अलग अलग पड़ा। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखेंगे। आगे समझ, थोड़ा सा अगर मैं बताऊंगा तो लंबा हो जाएगा बहुत वीडियो, इसीलिए थोड़ा सा शॉर्ट में क्वेश्चंस के आंसर को बताते हुए बढ़ेंगे। छठवां प्रश्न आपका आ चुका है कि which ministry of the government of India was launched a website to to report cyber crime, यानी कि साइबर अपराधों की शिकायत करने के लिए भारत सरकार के किस मंत्रालय ने वेबसाइट लॉन्च किया है। तो आप सभी लोग, बहुत सारे लोग लगा करके आए होंगे सूचना और प्रसारण मंत्रालय मंत्रालय, लेकिन इसका गलत आंसर, मतलब ये गलत आंसर है। सही आंसर है साइबर अपराधों की शिकायत करने के लिए भारत सरकार के किस मंत्रालय ने वेबसाइट लॉन्च किया है, तो गृह मंत्रालय ने लॉन्च किया है, होम मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने बी लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आपका आ चुका, सातवां नंबर प्रश्न देखेंगे। प्रश्न है भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम 2018 के अनुसार रिश्वत देने वाले व्यक्ति को कितने साल की सजा का प्रावधान है, बताएं। अकॉर्डिंग टू द जो है प्रिवेंशन ऑफ को corruption act 2018, how many years of punishment is there for the person who give या who gives bribe, बताने करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सातवें का ऑप्शन नंबर बी, सात साल के लिए सजा है या फिर जुर्माना भी हो सकता है साथ में। Option number B correct answer होगा।
आगे बढ़ते हैं, आठवां प्रश्न आप सभी लोग देखिएगा। आठवां प्रश्न आपका आ चुका है स्क्रीन पर, सभी लोग देखिएगा भाई। प्रश्न है कि पंथ निरपेक्ष शब्द का उल्लेख भारतीय संविधान में कब किया गया? तो भारतीय संविधान में चूंकि when was the word secular mentioned in the Indian constitution, आपको बता दूं मैं कि भारत पहले सेकुलर नहीं था, मतलब भारत में, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में या भारतीय संविधान में सेकुलरिज्म शब्द नहीं था, मतलब पंथ निरपेक्ष या धर्म निरपेक्षता ऐसी कोई बात नहीं थी। लेकिन 1976 ईस्वी की बात है, 1976 ईस्वी में एक संविधान संशोधन होता है, बहत्तरवां संविधान संशोधन, बहत्तरवां संविधान संशोधन होता है 1976 में। इसी में महात्मा गांधी, सॉरी, जो है इंदिरा गांधी थी, उन्होंने जो है इसको सम्मिलित किया था, ठीक है। इसके अलावा अखंडता शब्द भी जोड़ा गया था और एक शब्द और है। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, उन्नीसवां नंबर प्रश्न देखेंगे सभी लोग, सॉरी नौवां नंबर प्रश्न है। नौवां नंबर प्रश्न आपका क्या दिया हुआ है? नौवां नंबर, नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ, एक मिनट रुकिएगा थोड़ा सा। नौवां नंबर प्रश्न है कि भारत में आर्थिक उदारीकरण की नीति की शुरुआत कब हुई? बताएं, when did the policy of economic liberalisation started in India? बताएं करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ इक्यानबे में, उन्नीस सौ इक्यानबे राइट आंसर होगा इसका, उन्नीस सौ इक्यानबे, ठीक है। नौवें का करेक्ट आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ इक्यानबे, चौबीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानबे, ठीक है। ये उदारीकरण की नीति की शुरुआत होती थी, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। दसवां प्रश्न आपका आ चुका है कि who started the policy of economic liberalisation, बताएं आर्थिक उदारीकरण की नीति किसने प्रारंभ करी? तो डॉक्टर मनमोहन सिंह ने प्रारंभ करी थी, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका ग्यारहवां नंबर देखेंगे सभी लोग। प्रश्न आपसे पूछा गया था कि गांधी जी के अनुसार सत्य के उच्चतम आदर्श का पालन होना चाहिए, विचार से, कथन से, कर्म से। देखिए तीनों से, विचार, कथन, कर्म, ये गांधी जी का सत्य के उच्चतम आदर्श का पालन तीनों से करना चाहिए। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, ऑल ऑफ the above. आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आपका बारहवां नंबर आ चुका है, स्वदेशी से गांधी विचारधारा में निहित है, बताएं। स्वदेशी से गांधी विचारधारा में निहित है, बताएं। स्वदेशी मतलब क्या है? स्वदेशी मतलब महात्मा गांधी जी कहते थे कि विदेशी वस्तुओं का पूर्ण बहिष्कार करो और अपने यहाँ की चीज़ों को, यानी इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बारहवें का? बारहवें करेक्ट आंसर आप बी लगा देंगे, विदेशी वस्तुओं का पूर्ण बहिष्कार, ऑप्शन नंबर इसका बी, ठीक है। अंग्रेजी में आप लोग इसको पढ़ते रहिएगा, हिंदी में मैं पढ़ने का प्रयास करता हूँ और तीव्र गति से आगे बढ़ता हूँ ताकि आपका समय ज़्यादा नष्ट ना हो। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, तेरहवां नंबर प्रश्न देखेंगे सभी लोग। गांधी जी के रोटी के लिए श्रम के सिद्धांत में अनिवार्यता सम्मिलित है, बताएं। मान तो इसका शारीरिक कार्य, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर और फिजिकल वर्क के लिए B option is right answer. तो जिन्होंने बी लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, तेरह का बी होगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था आपकी परीक्षा में कि यह किसने प्रतिपादित किया है कि खाली पेट वाले के लिए धर्म निरर्थक है? तो ये विवेकानंद जी का कथन था कि खाली पेट वालों के लिए धर्म निरर्थक है, ठीक है। भारत को धर्म की नहीं रोटी की आवश्यकता है, ठीक है।
ये विवेकानंद जी का कथन है, तो ये बात ध्यान रखेंगे। यहाँ पर अंग्रेजी वाले पढ़ते रहिएगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है आपका है पंद्रहवां नंबर, स्वामी विवेकानंद जी ने विश्व के किस देश में धर्म सम्मेलन में प्रतिभाग लिया था? तो अमेरिका में था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, A option is right answer. तो पंद्रहवें का करेक्ट आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन। जिन्होंने ए लगाया उनको नंबर मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है सोलहवां नंबर प्रश्न देखेंगे। स्वामी विवेकानंद का पूर्ववर्ती नाम क्या था? यानी पहले का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था, इनके बचपन का नाम, ठीक है। What was the जो है फार्मर नेम ऑफ स्वामी विवेकानंद? तो नरेंद्र नाथ दत्त। आगे देखते तो बी करेक्ट आंसर होगा सोलहवें का। सत्रहवां प्रश्न आपसे है कि इट्स स्वामी विवेकानंद बर्थडे, यानी कि स्वामी विवेकानंद का जन्मदिन है। तो स्वामी विवेकानंद जी की बात की जाए तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बारह जनवरी अठारह सौ तिरसठ ईस्वी, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अठारहवां प्रश्न आपसे पूछा गया था कि निष्काम कर्म का क्या मतलब होता है, यानी निष्काम कर्म का तात्पर्य क्या है। निष्काम कर्म का मतलब होता है कि कर्म फल की कामना जो होती है उसको त्याग दें आप, यानी कर्म की इच्छा यानी आप ना करें। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आप कर्म फल की कर्म करते जाए, गीता में यही कहा गया है और गीता का ही संदेश है। गीता, भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा है कि हे अर्जुन, तू केवल कर्म कर, केवल कर्म पर ही तेरा अधिकार है, फल देना तो मेरे हाथों में निहित है, अर्थात तू फल की चिंता मत कर। तो जो व्यक्ति फल की चिंता किए बिना, बिना फल को सोचे, फल को त्याग करके या फल से रहित जो है, ठीक है, फल के बिना ही क्या करता है, कोई कर्म करता है, कर्म फल की इच्छा नहीं करता है, तो वह होता है निष्काम कर्म, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। उन्नीसवां नंबर आपसे प्रश्न पूछा गया था, प्रश्न था कि गीता में स्वधर्म की अवधारणा निहित है। The concept of swadharma in the in the Gita is imply implied in the, बताएं, यानी गीता में स्वधर्म की अवधारणा, स्व मतलब स्वधर्म की अवधारणा निहित है। व्यक्ति के ईश्वर के विश्वास में, वर्णाश्रम के आश्रय अनुसार अपने कर्तव्यों के पालन में, या व्यक्ति के ईश्वर में पूजा के संपादन में, या व्रतों व उपवासों के अनुष्ठान में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? वर्णाश्रम के अनुसार जो आपके कर्तव्य हैं उनका पालन करने में। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। सामाजिक स्थिति के हिसाब से जो जिसका कर्तव्य है, जो जिसका स्तर है, जो जिस पद पर है, अपने अपने उत्तरदायित्व का निर्वहन उसको करना चाहिए, यानी कर्म करना चाहिए, ठीक है। कर्मवाद पर ही आधारित है गीता। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर था। आगे आपसे प्रश्न पूछा गया था, देखिए बीसवां प्रश्न आपका आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे, ठीक है। जिन्होंने भाई साहब ने पेपर भेजा उन, उनसे मैंने बोल दिया था, दो तीन बार बोला था कि भाई थोड़ा सही भेजिएगा, ठीक है। और लोगों ने भेजा तो वो सब ऐसे ही था इधर उधर का। आप लोग थोड़ा सही फ़ोटो भेजा करेंगे या पीडीएफ बनाए तो थोड़ा सही बनाए, ऐसे टेढ़ बाकुल ना बनाए, इससे दिक्कत होती है, ठीक है। देखिए अब इसको मैं कैसे समझाऊंगा। ये बीसवां प्रश्न है भैया, अंग्रेजी वाला उधर मूंद गया है यानी छिप गया है, मैं उसको अभी दिखा दूंगा। देखिए नैतिक निर्णय का स्वरूप है, नैतिक निर्णय का स्वरूप क्या है भाई इनमें से?
इनमें से मूल्यात मूल्यात्मक है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अभी हम अंग्रेजी में यहाँ पर देख लीजिए, इसका अंग्रेजी में ये है, ठीक है। हिंदी में फिर से आए, हिंदी में देखने का प्रयास करते हैं, हिंदी में बताने का प्रयास मैं करता हूँ। देखिए इक्कीसवां प्रश्न आपका है, मैं हिंदी में पूरा बता दे रहा हूँ, फिर अंग्रेजी में एक बार दिखा दूंगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। इक्कीसवां प्रश्न आपका था कि गीता के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा स्थित प्रज्ञ का लक्षण है। स्थित प्रज्ञ का लक्षण होता है कि बुद्धि में स्थिरता हो जाए, ठीक है, बुद्धि में स्थिरता। और जिस व्यक्ति की बुद्धि में स्थिरता हो जाती है वह व्यक्ति जो होता है सुख दुख इन सभी चीज़ों से मुक्त हो जाता है। जिस प्रकार से उदेत सविता ताम्र ताम्र संपत्तो चा विपत्तो चा महताम एक रूपता, जिस प्रकार से सूर्य उदय होते समय लाल होता है और अस्त होते समय लाल होता है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक उसी प्रकार से जो आप जो व्यक्ति बुद्धि की स्थिरता यानी जो व्यक्ति स्थित प्रज्ञ हो जाता है, यानी अपनी बुद्धि को अपने वश में कर लेता है, अपने मन को अपने वश में कर लेता है, वह व्यक्ति ना तो सुख में ज़्यादा सुखी होता है और ना दुख में ज़्यादा दुखी होता है। जिस प्रकार से सूर्य जो होता है उदय होते समय और अस्त होते समय लाल होता है, ठीक उसी प्रकार से, ठीक है, समझ रहे हैं ना, व्यक्ति सुख और दुख में समान होता है। तो ये हो गया ऑप्शन नंबर इसका ए, जिन्होंने ए लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे आपका प्रश्न है बाईस नंबर प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर बाईस नंबर आपका प्रश्न है कि भगवत गीता में निष्काम शब्द का क्या अर्थ है। निष्काम शब्द का मतलब होता है कि उद्देश्य विहीन कर्म, आप बिना उद्देश्य के अगर कर्म कर रहे हैं तो यही होता है निष्काम कर्म, गीता में बताया गया। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे देखते हैं तेईस नंबर प्रश्न आप देखिएगा। तेईस नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है कि स्थित प्रज्ञ का गीता के अनुसार अर्थ है कि वह व्यक्ति जो सुख और दुख से प्रभावित नहीं होता। बिल्कुल ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। तेईस का जिन्होंने ए लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अंग्रेजी में एक बार सभी लोग देख लीजिएगा, अंग्रेजी वाले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। ओके, चले आगे बढ़ते हैं। चले अब चौबीस से लेकर के छब्बीस तक के जो प्रश्न हैं ये भी इसी प्रकार से हैं, तो इसका भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जो अंग्रेजी वाले हमारे छात्र छात्राएँ हैं। बाकी मैं फिर हिंदी में इसका आंसर बताने का प्रयास करता हूँ। जो ऑप्शन अंग्रेजी में है वही ऑप्शन हिंदी में है, यानी ऑप्शन नंबर ए में जो अंग्रेजी में लिखा है वही हिंदी में भी ए में लिखा है, ठीक है। तो जो ऑप्शन हिंदी में मैं लगाऊंगा वही अंग्रेजी में भी लग जाएगा, ठीक है, वही सही होगा। तो देखिए चौबीस नंबर प्रश्न आपका क्या कह रहा है, आपसे कह रहे इसको देखने का प्रयास करेंगे सभी लोग, मैं बताने का प्रयास करता हूँ। चौबीस नंबर प्रश्न आपका, गीता की स्वाधर्म की अवधारणा संबंधित है।
गीता की स्वाधर्म की जो अवधारणा है किससे संबंधित है भाई? तो 24 का करेक्ट आंसर क्या होगा? 24 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उन कर्तव्यों के संपादन से जो उसकी सामाजिक स्थिति के कारण मिले हैं। यानी सामाजिक स्थिति के द्वारा जो कर्तव्य व्यक्ति को संपन्न सौंपे गए कि भाई तेरा ये कर्तव्य है, तो जो सामाजिक स्थिति के कारण उनके कर्तव्य है उनका संपादन, उनके कर्मों को करना, यानी जो आपका कर्तव्य है, आपका उत्तरदायित्व है, उसका निर्वहन आप सही तरीके से करें। ये गीता की स्वाधर्म की अवधारणा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है 25 नंबर, ना चाहते हुए भी व्यक्ति किन कारणों से प्रेरित होकर के कार्य करता है? भगवत गीता के अनुसार उत्तर दीजिए, बताएँ। ना चाहते हुए भी व्यक्ति किन कारणों से प्रेरित होकर के कार्य करने पर मजबूर हो जाता है? तो काम और क्रोध जो होता है ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि का अगर जो चीज़ आप नहीं चाहते हो करना वो भी करवा लेती है। काम, क्रोध, मद, लोभ, ये सारी चीज़ें, ठीक है। वैसे काम क्रोध यहाँ पर ज़्यादा बेटर तरीके से आपका लगेगा, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। जिन्होंने ए लगाया उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मूल्य कथन है? बताएँ। निम्नलिखित में से कौन सा एक मूल्य कथन है भाई? तो इनमें से मूल्य कथन क्या है? ईश्वर की सत्ता है, या स्वास्थ्य की कामना की जाती है, या परमाणु बम लाखों लोगों को मार सकता है, या परमाणु बम का प्रयोग गैर कानूनी होना चाहिए। इनमें से कौन सा एक मूल्य कथन है? बताइए। इनमें से कौन सा एक मूल्य कथन है भाई? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? मूल्य कथन क्या है? ईश्वर की सत्ता है। इनमें से देखिए मूल्य आपका क्या होगा? मूल्य देखिए सामाजिक मूल्य की बात भी होता है, मानवीय मूल्य, ह्यूमन वैल्यूज़ की अगर बात की जाए, खास करके मानवीय मूल्यों के हिसाब से, तो ये देखें परमाणु बम का प्रयोग गैर कानूनी होना चाहिए, ये बिल, ये आप जो है ह्यूमन वैल्यूज़ में कर सकते हैं। और यहाँ पर स्वास्थ्य की कामना की जाती है, बिल्कुल ये भी, ये सॉरी ये उतना ज़्यादा इफेक्टिव आपका नहीं हो सकता है मूल्यों के हिसाब से। मूल्यों के हिसाब से, मानवीय मूल्यों के हिसाब से ये डी आपका करेक्ट आंसर हो सकता है, बिल्कुल डी ऑप्शन जिन्होंने लगाया उनका करेक्ट आंसर हो सकता है। और हो सकता है ऑप्शन नंबर ए की तरफ कुछ व्यक्ति गए होंगे, ठीक है, तो ए ऑप्शन देखिए अब इस पर यूनिवर्सिटी डिपेंड करेगी, लेकिन मेरे हिसाब से डी ऑप्शन आपका ज़्यादा बेटर है मानवीय मूल्यों के संदर्भ में, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर जिन्होंने लगाया होगा उनको करेक्ट आंसर नंबर हो सकता है यूनिवर्सिटी वाले अगर देंगे तो मिल जाएगा, ठीक है। तो डी या फिर ए, लेकिन डी नब्बे परसेंट है, ए में दस परसेंट जाएँगे, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है भाई, देखेंगे अकॉर्डिंग टू गीता संन्यास मीन्स, बताएं गीता के अनुसार संन्यास का क्या अर्थ है भाई? गीता के अनुसार, गीता नहीं भगवत गीता, बताएं भगवत गीता के अनुसार संन्यास का क्या मतलब होता है? तो संन्यास का मतलब गृह त्याग करना नहीं होता है गीता के अनुसार, समस्त कर्मों का त्याग करना भी नहीं होता है, ठीक है, कर्म की इच्छा का त्याग करना होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, C option is right answer. जिन्होंने सी लगा उनको नंबर मिलेगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका पूछा गया था 28 नंबर। एक बार जितने भी लोग देख रहे हो सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा, सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। ओके चले अगला प्रश्न आपका आ चुका है, नैतिक जीवन की दृष्टि से गीता का केंद्रीय संदेश क्या है? तो केंद्रीय संदेश नैतिक जीवन की दृष्टि से कर्म योग पर आधारित है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने सी लगा उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है उनतीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, उनतीस नंबर प्रश्न नैतिक निर्णय तथ्यों का निर्णय है, तथ्यों के विषय में निर्णय है, तथ्यों के ऊपर निर्णय है, तो बिल्कुल यानी जजमेंट अपॉन द फैक्ट, यानी तथ्यों के ऊपर निर्णय हो, तथ्यों के आधार पर ही निर्णय किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नैतिक निर्णय वही होता है जो तथ्यों के ऊपर निर्णय किया जाता है, तो जो तथ्य हमारे पास होते हैं, जो फैक्ट होते हैं, ठीक है, उन्हीं फैक्ट के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, निर्णय देते हैं, तो वो नैतिक निर्णय होता है, वो एक प्रकार से मोरल जजमेंट होता है। अगला प्रश्न आपका आ चुका है तीसवा नंबर प्रश्न देखेंगे सभी लोग। तीसवा नंबर प्रश्न क्या आपसे कह रहा है, प्रश्न है स्थित प्रज्ञ मानसिक क्षमता की स्थिति है, इसका प्रतिपादन किसने किया, मतलब प्रतिपादन किया है, बताएं। स्थित प्रज्ञ मानसिक क्षमता की स्थिति है, ये गीता में बताया गया है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, D option is right answer. आगे बढ़ते हैं, इकतीस नंबर प्रश्न आप सभी लोग देखिएगा। इकतीस नंबर प्रश्न आपका आ चुका है कि कृष्ण भगवान ने गीता का उपदेश किसे दिया था, तो अर्जुन जी को दिया था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने ए लगाया उनको नंबर मिलेगा, सभी ने लगभग लगाया होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि प्रबंधन में आध्यात्मिक मूल्य के अंतर्गत सम्मिलित हैं। देखिए तो अहंकार कम होता है, आत्मपूर्ति, बिना शर्त प्रेम, सब ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा। All of the above, management included spiritual values, egolessness, self fulfilment और unconditional love. Okay, option number इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, तो आपका बत्तीस नंबर हो चुका है ना, बत्तीस नंबर का आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, डी ऑप्शन, ठीक है। और तैंतीस नंबर है कि प्रबंधन में आध्यात्मिक मूल्य निर्धारण का स्रोत क्या है, तो भाई ये सारे होते हैं, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखते हैं, चौंतीस नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, doctor A P J Abdul Kalam was born in the following place, यानी कि निम्नलिखित में से अस्था, किस स्थान पर doctor A P J Abdul Kalam का जन्म हुआ था, तो रामेश्वरम में हुआ था, सभी को पता होगा। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, एक मिनट थोड़ा सा, हाँ।
चलें, अब आपका पैंतीस नंबर प्रश्न इधर दिया हुआ है कि अजीम प्रेम जी किस कंपनी से संबंधित हैं, बताएँ। तो अजीम प्रेम जी की अगर बात की जाए तो किस कंपनी से संबंधित है भाई? अजीम प्रेम जी जो हैं विप्रो लिमिटेड से रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका छत्तीस नंबर है कि सतत विकास की आवश्यकता है। <coughs> छत्तीस नंबर प्रश्न क्या है? सतत विकास की आवश्यकता है। दीर्घकालिक आर्थिक विकास बिल्कुल ठीक है, एक स्थिर आजीविका बिल्कुल ठीक है, प्राकृतिक प्रेम के साथ मतलब प्रकृति के साथ सद्भाव में रहना बिल्कुल। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। उपर्युक्त तो सभी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सतत विकास की आवश्यकता इसी इन तीनों चीज़ों की आवश्यकता के लिए है। दीर्घकालिक आर्थिक विकास होता रहे, एक स्थिर आजीविका निर्धारित हो सके और इसके अलावा प्रकृति के साथ तालमेल बैठा करके और सद्भाव तरीके से मनुष्य रहे, यही सतत विकास का सस्टेनेबल डेवलपमेंट का लक्ष्य होता है। ऑप्शन नंबर इसका डी जिन्होंने लगाया उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, सैंतीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था। प्रश्न है कि गांधी जी के अनुसार सत्याग्रही के द्वारा लिए जाने वाला व्रतों की संख्या कितनी है? तो चार होती है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका है अड़तीस नंबर प्रश्न देखेंगे सभी लोग। अड़तीस नंबर प्रश्न आपका है कि गांधी जी के अनुसार सत्य और अहिंसा दोनों साध्य हैं, सत्य और अहिंसा दोनों साधन है, या फिर अहिंसा साध्य है और सत्य साधन है, या फिर सत्य साधन, सत्य साध्य और अहिंसा साधन है भाई। देखिए तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा अड़तीस का? बिल्कुल सत्य और अहिंसा दोनों ही साधन हैं और इन्हीं सत्य और अहिंसा इन सभी के माध्यम से महात्मा गांधी ने जो है अपने लक्ष्य की प्राप्ति करी। ऑप्शन नंबर इसका यानी कि जो है अंग्रेजों को यहाँ से भगाया, तो ये साध्य साधन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं उनतालीस नंबर प्रश्न की ओर। चले अगला प्रश्न आपका आ चुका है भाई, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न आपका है उनतालीस नंबर, गांधी के अनुसार बताएँ। उनतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? गांधी जी के अनुसार सत्य आध्यात्मिक सिद्धांत है और इसका प्रयोग केवल आध्यात्मिक मूल्य हो सकता है, या सत्य आध्यात्मिक सिद्धांत है और इसका प्रयोग आध्यात्मिक और व्यवहारिक दोनों हो सकता है। बिल्कुल बी ऑप्शन इसका ज़्यादा करेक्ट है, बी ज़्यादा क्या लगभग पूरा करेक्ट है, सौ परसेंट यही करेक्ट आंसर होगा आपका। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर, जिन्होंने बी लगाया उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न चालीस नंबर आप देखेंगे, हाँ अभी सही आएगा थोड़ा सा आगे। चालीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, चालीस नंबर आपका प्रश्न दिया हुआ है, सभी लोग देखेंगे। चालीस नंबर प्रश्न है कि गांधी का सर्वोदय सिद्धांत मूलतः है, बताएँ। एक बौद्धिक सिद्धांत है या फिर उपयोगितावादी सिद्धांत है या एक सर्वभूत दया का सिद्धांत है? तो सर्वभूत दया का सिद्धांत है, ठीक है, ये बात ध्यान रखें। गांधी जी का जो सर्वोदय का सिद्धांत है वो कैसा सिद्धांत है? वो आपका सर्वभूत दया सिद्धांत है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा चालीस का। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न इकतालीस नंबर प्रश्न है, महात्मा गांधी के अनुसार हम सत्य को खंडों तथा विभिन्न दृष्टिकोणों से देखते हैं, तब सत्य निर्धारण कौन करता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तब सत्य निर्धारण कौन करता है भाई? ईश्वर करता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने ए लगाया उनको नंबर मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, तो इस प्रकार से आप लोगों ने चार इकतालीस प्रश्न समझ लिया। बयालीसवें प्रश्न की ओर हम आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है बयालीस नंबर, सर्वोदय का लक्ष्य क्या है बताएं। सर्वोदय का क्या लक्ष्य है भाई? बयालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? बयालीस सर्वोदय का लक्ष्य क्या होता है? समाज के सभी वर्गों की उन्नति, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखिएगा, तैंतालीस नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इस देखिए ये जितने प्रश्न आपके पचहत्तर पूछे गए हैं इस परीक्षा में, ये सभी विश्वविद्यालय की परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये मार बार बार मैं इसीलिए बोल रहा हूँ ताकि आप इस वीडियो को लगभग चार से पाँच बार देख करके सारे प्रश्नों को एकदम से कंठस्थ कर लीजिए, ठीक है। देखें तिरालीस नंबर प्रश्न आपका है, और जब एग्जाम में आप बैठोगे दो तीन बार वीडियो देखे रहोगे तो जो भी कोई भी प्रश्न आएगा तो आप आसानी से उसको हल कर सकोगे। तिरालीस नंबर प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से गांधीवादी नीति का सबसे मूल लक्षण इनमें से कौन सा है? देखिए इनमें सबसे मूल लक्षण है अहिंसा, ठीक है, नॉन वायलेंस, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि रिश्वत अधिनियम 2010 में किस मतलब कि में किस देश की संसद में कानून पारित हुआ था 2000 रिश्वत अधिनियम 2010 का? तो ये यूनाइटेड किंगडम यानी कि इंग्लैंड में, ठीक है, यूके में, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका है C S R stand for, C S R का अर्थ क्या होता है? सी एस आर का अर्थ होता है भाई, क्या अर्थ होता है सी एस आर का, बताने का प्रयास करेंगे। करेक्ट आंसर क्या होगा? कारपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए कारपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व आपका फर्स्ट भी है, लेकिन और इसमें भी है, तो इसमें थोड़ा सा अंग्रेजी में हमको देखना पड़ेगा, क्योंकि बिना अंग्रेजी के इसमें उत्तर आपका गलत हो जाएगा। और शायद यहाँ पर ये जो है गलत उत्तर लगा है पहला वाला। देखिए यहाँ पर कोऑपरेटिव है, कोऑपरेटिव नहीं होगा, ठीक है। आप अगर इसका जो है कोऑपरेट, कोऑपरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इसकी फुल फॉर्म होती है अंग्रेजी में, किसकी? सी एस आर की। सी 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 एस आर की फुल फॉर्म क्या होती है? कोऑपरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अब बहुत सारे बच्चों ने ये ए लगाया होगा, हिंदी वालों के लिए ही दिक्कत है, क्योंकि हिंदी में वही चीज़ कॉरपोरेट यहाँ पर लिखा है, कॉरपोरेटिव यहाँ पर लिखा है, तो ये पेपर मिस्टेक है, ये क्वेश्चंस आपका हो सकता है गलत में चला जाए और इसके लिए सभी को नंबर दिया जा सकता है या सभी का नंबर काट लिया जा सकता है। हालांकि इसका, इस पेपर का नंबर आपका जुड़ना तो है नहीं, तो इसीलिए नंबर आपका कोई इतना ज़्यादा महत्व करता नहीं, बस पास करने के लिए इसको पढ़ना होता है ताकि आप पास हो जाएँ, ठीक है। समझ में आ रही बातें? तो चले, लेकिन करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? को कोऑपरेट या कारपोरेट, ठीक है, corporate social responsibility, option number इसका सी भी करेक्ट है। और हिंदी वालों के लिए ए भी, ए भी, भी मतलब ए जिन्होंने लगाया उनको भी नंबर मिलने के चांस है, ठीक है, उनको भी नंबर मिलेगा। ऐसी बात नहीं कि अगर पेपर में गलत छपा है तो उसके लिए आप जिम्मेदार हैं, पेपर वाले जिम्मेदार हैं, यूनिवर्सिटी वाले जिम्मेदार हैं जिन्होंने इस प्रकार का पेपर बनाया, उनको इन, इस बात का ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी चाहे ए, जिन्होंने सी लगाया उनका भी करेक्ट है, जिन्होंने ए लगाया उनका भी करेक्ट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं छियालीस नंबर की ओर।
छियालीस नंबर प्रश्न आपका आ चुका है कि मानवीय मूल्य के लिए आवश्यक है। मानवीय मूल्य के लिए क्या आवश्यक है भाई? सद्भाव में रहना बिल्कुल ठीक है, स्वयं के साथ और दूसरे के साथ, प्रकृति के साथ, सभी से सद्भाव में रहना, अच्छा व्यवहार करना। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर है आपका ए। ठीक है, आगे बढ़ते सैंतालीस नंबर आपका प्रश्न दिया हुआ है। सैंतालीस नंबर की डैश जीने का पहला तल क्या है? जीने का पहला तल क्या है भाई? फटाफट से बताने का प्रयास करें। सैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो जीने का पहला तल क्या है? ये सभी है, यानी परिवार, प्रकृति, व्यक्तिगत, यानी फैमिली, नेचुरल, इंडिविजुअल और एक समाज। चौ चार जो है तल होते हैं, ये पहले तल ही माने जाते हैं जीवन के। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, जिन्होंने डी लगाया उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आपका अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि नेचुरल एक्सपेक्टेंस will develop, बताएँ स्वाभाविक स्वीकृति उत्पन्न करती है। स्वाभाविक स्वीकृति उत्पन्न करती भाई कौन उत्पन्न करती है स्वाभाविक स्वीकृति? बिल्कुल आत्म अन्वेषण, सेल्फ एक्सप्लोरेशन। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, उनचास नंबर प्रश्न आपका आ चुका है। अपने आपने वाहनों पर B S four, B S five का चिन्ह देखा होगा, इसमें बी एस का क्या मतलब होता है? तो बी एस का मतलब होता है भारत स्टैग। ठीक है, भारत स्टेज, इसमें लिखा हुआ भारत स्टैग। ठीक है, भारत स्टैग यहाँ पर कर लीजिए, भारत स्टैग। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, जिन्होंने बी लगाया उनका नंबर मिलेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न, चलिए एक मिनट, आपका अगला प्रश्न आ चुका है पचासवां नंबर प्रश्न देखेंगे। देखें detritus food chain begins with, यानी कि डेट्राइट्स खाद्य श्रृंखला शुरू होती है, कहाँ से शुरू होती है भाई, किससे शुरू होती है? तो शुरू होती पौधों से। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा प्लांट से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इक्यावन नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था कि अधिकतम जैव आवर्धन पाया जाता है। प्रश्न अच्छा है आपका, अधिकतम जैव आवर्धन पाया जाएगा किसमें, किसमें पाया जाएगा भाई बताएं। Maximum biomagnification will be found in, बताएं। इक्यावन का करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल बी ऑप्शन जिन्होंने लगाया उनको करेक्ट आंसर हो जाएगा उनका, प्राइमरी कंज्यूमर्स, प्राथमिक उपभोक्ता। ओके, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अधिकतम जैव आवर्धन पाया जाएगा प्राथमिक उपभोक्ताओं में। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है बावन नंबर प्रश्न देखेंगे, term ecosystem was coined by, बताएँ शब्द इकोसिस्टम या पारिस्थितिक तंत्र जो था ये किसने दिया था? तो पारिस्थितिकी तंत्र की बात की जाए या इकोसिस्टम की बात की जाए तो इस शब्द को दिया था किसने भाई? तो इसको दिया था आर्नेस्ट जो है टेंसले ने, सॉरी आर्नेस्ट बोल रहा हूँ, टेंसले महोदय ने दिया था, ईजी टेंसले महोदय ने दिया था, टांसले महोदय ने इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग। ठीक है, किसने दिया था? इकोलॉजी नहीं, इकोसिस्टम शब्द का यानी पारिस्थितिकी तंत्र का प्रयोग सबसे पहले सी ऑप्शन वाले ने टेंसले ने किया था। ठीक है, जबकि अगर आपसे पूछे कि इकोलॉजी शब्द का प्रयोग यानी पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग या पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किसने किया था? ठीक है, पारिस्थितिक तंत्र और इकोसिस्टम बात एक ही है, तो इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग टेंसले ने किया था, अर्नेस्ट हेकल ने इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया था सबसे पहले। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी लगेगा। तिरपन नंबर आपका प्रश्न दिया हुआ है, देखिए सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी ऑकर्स इन, बताएँ सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में, यानी कि उष्णकटिबंधीय वनों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं चौवन नंबर प्रश्न की ओर। चौवन नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, देखेंगे सभी लोग कि पर्यावरणीय मुद्दों से संबंधित मामलों को जल्द निपटाने के लिए 2010 में भारत की संसद का कौन सा अधिनियम लागू किया गया था? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। पर्यावरणीय मुद्दों प्रश्न आपका अच्छा है। चौवन नंबर प्रश्न देखेंगे, इसका करेक्ट आंसर होगा नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल अधिनियम लागू किया गया था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, national green tribunal act. Okay, पर्यावरणीय मुद्दों से संबंधित मामलों को जल्द निपटाने के लिए 2010 में भारत की संसद का नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो अधिनियम था ये लागू किया गया था। तो ऑप्शन नंबर इसका बी जिन्होंने लगाया चौवन का उनका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, पचपन नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है कि नीचे दिया गया चिन्ह सतत विकास 2022 के किस लक्ष्य को दर्शाता है भाई? ये चिन्ह जो है किस लक्ष्य को दर्शाता है भाई? तो ये चिन्ह जो है एक प्रकार से ये जो है इसमें देखें, इसमें थोड़ा सा दिक्कत है, लेकिन मेरे हिसाब से इसमें सबको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना ये ज़्यादा बेटर बैठता, तो ऑप्शन नंबर इसका ए लगा दीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, बाकी इसको देख लीजिएगा, उसमें थोड़ा सा संशय है मुझे। अगला प्रश्न आपका आ चुका है कि राष्ट्रीय हरित अभिकरण के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, बताएँ। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी जिसको कहते हैं आप, तो एनजीटी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो जस्टिस आदर्श कुमार गोयल, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, छप्पन का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखते हैं, सत्तावन नंबर प्रश्न दिया हुआ है, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro में पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था, तो <coughs> प्रथम हुआ था पहली बार, तो किस वर्ष में आयोजित किया गया था यह, कब आयोजित किया गया था भाई? तो तीन से चौदह जून के बीच में आयोजित हुआ था उन्नीस सौ बानबे ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर क्या लगाओगे? बी ऑप्शन, जिन्होंने बी लगाया उनका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अट्ठावन अट्ठावन नंबर प्रश्न आपका आ चुका है कि रामसर सम्मेलन, ये मैंने बताया था बार बार प्रश्न आपका, रामसर सम्मेलन जो है किस के संरक्षण से संबंधित है भाई? तो ये वेटलैंड यानी कि आर्द्र भूमि से संबंधित है। ठीक है, वेटलैंड मतलब आर्द्र भूमि से। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है उनसठ नंबर प्रश्न आप देखेंगे, उनसठ नंबर प्रश्न आपका क्या दिया हुआ भाई देखेंगे, तमाम ऊर्जा का परम स्रोत क्या, यानी ultimate sources of all energies, तमाम ऊर्जा का परम स्रोत क्या है भाई? तो सूर्य की रोशनी, सूर्य, सनलाइट। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न आप देखते हैं, साठ नंबर प्रश्न। प्रश्न आपका दिया हुआ है कि खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह हमेशा होता है। तो खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह हमेशा कैसा होता है? खाद्य श्रृंखला में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है वो हमेशा एक तरफा होता है, एक दिशीय होता है। ऑप्शन नंबर इसका <coughs> क्या होगा? ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। इकसठ नंबर प्रश्न आप सभी लोग देखिएगा, सतत मतलब शब्द सतत विकास कब अस्तित्व में आया? सतत सतत विकास जो शब्द अस्तित्व में आया था, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल उन्नीस सौ बानबे में ही आया था, जब एक प्रकार से पहली बार पृथ्वी सम्मेलन जब हो रहा था, यानी कि सतत विकास का शब्द आया था जब जो है रियो डी जनेरियो में क्या हो रहा था, जो है शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था पृथ्वी से रिलेटेड, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट करेक्ट आंसर होगा उन्नीस सौ बानबे, ठीक है। <coughs> सॉरी, आगे बढ़ते हैं बासठ नंबर प्रश्नों की ओर। देखें थ्री आर एस का मतलब क्या होता है? थ्री आर का मतलब क्या होता है यहाँ पर भाई? थ्री आर आर का फुल फॉर्म क्या है? करेक्ट आंसर इसका क्या होगा भाई? थ्री आर का मतलब फुल फॉर्म क्या होता है? एक आर का मतलब होता है जो है रिसाइकल, एक का मतलब होता है यहाँ पर देखिए रिजाई रिसाइकल लिखा, हाँ तो रिसाइकल बिल्कुल ठीक है। एक का होता है रीयूज़, ठीक है, दोबारा यूज, और एक जो है रेड्यूज़। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने सी लगाया उनका करेक्ट आंसर है। ये थ्री आर का मतलब क्या होगा? सी ऑप्शन में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तिरसठ नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ था भाई। तिरसठ नंबर प्रश्न था कि निम्नलिखित में से कौन सा कारण सतत विकास से संबंधित नहीं है? तो इनमें से नहीं पूछ रहा, देखिए पर्यावरणीय कारण संबंधित है, नहीं पूछ रहा है तो यहाँ पर आप राजनीतिक कारण लगा सकते हो, ठीक है, पॉलिटिकल। बाकी तो सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय ये सब सतत सतत विकास से जुड़े हुए हैं कहीं ना कहीं पे। वैसे राजनीतिक भी जुड़ा हुआ है, यहाँ पर थोड़ा सा इसमें कन्फ्यूज़न ही होगा, हो सकता है यहाँ पर कौन निम्नलिखित में से कौन सा कारण सतत विकास से संबंधित है पूछा जाना चाहिए। यहाँ पर नहीं, थोड़ा सा गलत हो गया मेरे हिसाब से, तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन भी करेक्ट हो सकता था, इन्वायरमेंटल से रिलेटेड है। सतत विकास संबंधित किससे है? तो ये पर्यावरणीय कारकों से संबंधित है, पर्यावरण से संबंधित है, ठीक है, पर्यावरणीय कारण से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो सकता है अगर यहाँ पर नहीं ना होता तो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर नहीं नहीं थी तो इस प्रश्न का उत्तर सभी का मेरे हिसाब से लगभग आपको नंबर दे दिया जाएगा। अगर इसी में देखा जाए तो आपका सामाजिक कारण भी हो सकता है, आर्थिक भी, पर्या राजनीतिक भी हो सकता है, पर्यावरणीय तो है ही, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से नहीं, थोड़ा सा गड़बड़ हो चुका है, लेकिन अगर हो भी गया है तो इसको लेकर के चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं है। अगला प्रश्न है चौंसठ नंबर प्रश्न देखेंगे, विश्व सतत सतत विकास शिखर सम्मेलन 2022 का विषय क्या था? तो इसका जो है विषय क्या था भाई? इसका विषय ये था, इसका विषय था आपका जो है रेजी रेजिलिएंट यानी लचीले ग्रह की ओर सतत विकास को निश्चित करना। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा।
<clears throat> आगे बढ़ते हैं और चौंसठ नंबर प्रश्न की ओर, सॉरी पैंसठ नंबर प्रश्न की ओर। चौंसठ तो आपका हो ही गया, पैंसठ नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, सभी लोग देखेंगे। पैंसठ नंबर प्रश्न आपका आ चुका है कि निम्नलिखित में से कौन सा पिरामिड हमेशा सीधा होता है? तो ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है, एनर्जी का जो पिरामिड होता है वह हमेशा सीधा होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी लगा दीजिएगा, जिन्होंने भी सी लगाया उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, देखेंगे छियासठ नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा एक्स सी टू संरक्षण में नहीं आता है? तो एक्स सी टू संरक्षण में क्या नहीं आता है भाई? देखें राष्ट्रीय पार्क जो है ये नहीं आते हैं, या वन्य जीव वन्य जीव अभ्यारण्य, बायो स्फीयर रिजर्व और वन्य जीव सफारी पार्क, ये सब आ सकते हैं आपके राष्ट्रीय पार्क। मेरे हिसाब से आपका ये होगा बी ऑप्शन, ठीक है। लेकिन इसमें भी मुझे संदेह थोड़ा थोड़ा लग रहा है, लेकिन बी ऑप्शन इसका होना चाहिए, ठीक है। बाकी आपके क्वेश्चन सारे बिल्कुल क्लियर हैं। आगे बढ़ते हैं, सड़सठ नंबर आपका प्रश्न है, full form of A Q I. A Q I का फुल फॉर्म क्या है भाई? एयर क्वालिटी इंडेक्स। ये आप लोगों ने पहले ही देखा है, ये एक क्वेश्चन में ऑलरेडी मैंने आपको बताया है। विश्व एक प्रकार से जो आपका वायु गुणवत्ता सूचकांक होता है यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स, उसी को बोलते हैं A Q I. Option number इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अड़सठ नंबर प्रश्न आपका है कि the most important green house gases is, यानी सबसे प्रभावशाली ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? मैंने बार बार आपको बताया कि सी ओ टू जो होती है ये सबसे ज़्यादा वातावरण को गर्म करती है और ग्रीन हाउस गैस भी सबसे जो है प्रभावशाली यही है ग्रीन हाउस गैस में सी ओ टू, ठीक है। और वातावरण को सबसे नुकसान कौन पहुंचाती है? तो वो कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सी ओ पहुंचाती है। क्लियर। आगे बढ़ते हैं उनहत्तर नंबर प्रश्न की ओर। उनहत्तर नंबर प्रश्न आपका आ चुका है स्क्रीन पर, आप सभी लोग देखेंगे। प्रश्न क्या आपका आ चुका है भाई कि वह विकास जो भविष्य की ज़रूरतों को पूरा करने की क्षमता से समझौता किए बिना वर्तमान की ज़रूरतों को पूरा करता है उसे क्या कहते हैं? उसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी सतत विकास कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, सत्तर नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है। प्रश्न है कि निम्न में से किससे होकर के ऊर्जा का प्रवेश पारिस्थितिकी तंत्र में होता है? तो किससे भाई, किससे होकर के होता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उत्पादकों से होकर के। प्रोड्यूस जो प्रोड्यूस मतलब कि जो प्रोडक्सर्स होते हैं यानी कि जो उत्पादक होते हैं उन उत्पादकों से होकर के ऊर्जा का प्रवेश पारिस्थितिकी तंत्र में होता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था आपके एग्जाम में, प्रश्न बड़ा अच्छा था कि प्राकृतिक आवास के भीतर संरक्षण को क्या कहते हैं। प्रश्न आपका अच्छा है, बताने का प्रयास करें। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? प्राकृतिक आवास के भीतर संरक्षण को क्या कहते हैं भाई? तो प्राकृतिक आवास के भीतर जो संरक्षण होता है उसको हम क्या कहते हैं? उसको स्वास्थानी संरक्षण बोला जाता है, ठीक है, इन सीटू। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, स्वास्थानी संरक्षण, ठीक है। और एक्स सीटू किसको कहते हैं? जो बाह्य स्थानीय संरक्षण होता है। तो प्राकृतिक आवास के भीतर संरक्षण को हम कहते हैं स्वास्थानी संरक्षण। आगे बढ़ते हैं, इकहत्तर नंबर प्रश्न के बाद में आपका आ रहा है, देखेंगे बहत्तर नंबर प्रश्न।
बहत्तर नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, किसी जीव या समुदाय का प्राकृतिक वास क्या कहलाता है? तो उसको बायोम कहलाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न तिहत्तर नंबर आपका दिया हुआ है कि इनमें से अक्षय ऊर्जा का संसाधन कौन सा है? तो अक्षय ऊर्जा का संसाधन है बायोमास आपका, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका डी। बाकी मिट्टी का तेल, पेट्रोलियम, कोयला कभी भी खत्म हो सकते हैं, जबकि अक्षय ऊर्जा यानी जिसका क्षय नहीं होगा वो बायोमास है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। चौहत्तर नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, प्रश्न अच्छा है आपका, आपकी परीक्षा के दृष्टि से जिनका पेपर नहीं हुआ है उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। प्रश्न आपका आ चुका है, ग्लोबल वार्मिंग इनमें से किससे नियंत्रित हो सकती है? देखिए तो ग्लोबल वार्मिंग जो है जीव जीवाश्म ईंधन की खपत अगर हम कम कर दें, ठीक है, तो ग्लोबल वार्मिंग जो है नियंत्रित हो सकता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, ज़्यादा बेटर। अगला प्रश्न आपका आ चुका है पचहत्तर नंबर, देखेंगे बायोडाइवर्सिटी मीन्स यानी जैव विविधता का क्या अर्थ होता है। लास्ट प्रश्न यही है, बताएं जैव विविधता का क्या अर्थ होता है भाई? जैव विविधता का अर्थ होता है कि वनस्पतियों और प्राणी जात की विविधता जहाँ पर हो, यानी कि जहाँ पर क्या हो भाई, फ्लोरा और फौना इनकी डाइवर्सिटी हो, यानी कि वनस्पतियाँ बहुत सारी हों, बहुत प्रजातियों की वनस्पतियाँ हों, कई प्रजाति के जीव जंतु निवास कर रहे हों छोटे छोटे, ठीक है, और वनस्पतियाँ किस कई कई प्रजाति की हों, कई कैटेगरी की हों, ठीक है। तो ये हो गया आपका जैव विविधता वाला क्षेत्र, ठीक है। तो एक प्रकार से पचहत्तर क्वेश्चन मैंने आपके सॉल्व करवा दिए। अब आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि इन सभी इन इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कर दीजिए, सभी दोस्तों के पास अपने शेयर कर दीजिए, ताकि जो है मेरी मेहनत जो मैंने की है इतनी देर तक वो आपकी सार्थक हो जाए। एक वीडियो इस चालीस पैंतालीस मिनट की वीडियो के पीछे लगभग और लगभग पिछले पाँच घंटों की मेहनत होती है, बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तब इस प्रकार से आपका पेपर सॉल्व करवाया जाता है और जैसे आपका पेपर होता है तुरंत मैं उसको सॉल्व करवाने का प्रयास करता हूँ। आप लोगों का प्यार है जो लगातार मुझे ऊर्जान्वित करता है और मुझे लगातार चेताता रहता है कि भाई ये बच्चों के मामले में थोड़ा ढील देने की आवश्यकता नहीं करनी चाहिए किसी व्यक्ति को, और वो लगातार मुझे ध्यान आपको लोग दिलवाते रहते कमेंट के माध्यम से कि सर जी पेपर सॉल्व करवाइए, ये करवाइए, वो करवाइए। अच्छा लगता है और बहुत बढ़िया है। और इसी प्रकार से आप लोग थोड़ा सा ऊर्जान्वित करते रहे, मोटिवेट करते रहे। निश्चित तौर पर आप लोगों के साथ मैं इसी साथ, इसी धैर्य के साथ, इसी ऊर्जा के साथ, इसी उमंग के साथ जुड़ता रहूँगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बना रखिएगा। चलें, good night, I love you सभी लोगों को गुड नाइट। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बना रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, गुड नाइट सभी को, धन्यवाद।